हेलो दोस्तों, क्या आप आत्मा या टाइम ट्रेवल की बात पे विश्वास करते हैं? यदि हाँ तो अच्छी बात है, और अगर नहीं तो अमेज़न प्राइम आपके लिए एक नई वेब सीरीज़ लेकर आया है, जिसका नाम है THE LAST HOUR. इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है 8.1 आउट ऑफ 10। तो चलिए मूवी एक्सप्लेन करते हैं। मूवी की शुरुआत में इंस्पेक्टर अरूप को दिखाया जाता है, जिसका ट्रांसफ़र नॉर्थ ईस्ट एरिया में हो जाता है। वहां जाते ही उसे एक लड़की की मर्डर मिस्ट्री सॉल्व करने को मिलती है। एसआई लिपिका जो उनकी सहायक है, उनके साथ रहती है, जिन्हें बाद में उसकी प्रेमिका के रूप में दिखाया जाता है। आगे हमें एक झाकड़ी देव को दिखाया जाता है। झाकड़ी वे लोग होते हैं जो टाइम ट्रेवल के जरिए आत्माओं से बात कर सकते हैं। उसे एक पावर उसकी माँ ने अपनी मौत से ठीक पहले दिया होता है, जिसमें वह आत्माओं के पास्ट को देख सकता था। उसकी माँ को एक और झाकड़ी जिसका नाम यमनाडु है, जिसके पास लोगों की आंखों में देखकर उसके फ्यूचर बताने की क्षमता होती है, वह उसकी माँ को मार देता है उसकी ताकत छीनने के लिए, लेकिन किसी तरह वह बचकर अपने बेटे को अपनी ताकत दे देती है। यमनाडु वह पावर प्राप्त करके पावरफुल झाकड़ी बनना चाहता था, जिससे वह अपनी मौत पर विजय प्राप्त कर सके और दुनिया में तबाही ला सके। अब हम मूवी में थोड़ा पीछे चलते हैं। अरुण वह लड़की जिसका केस वह सॉल्व करने में लगा हुआ था, उसका पैसा और सोने का चैन गायब है और उसके ड्राइवर की भी मौत हो चुकी है, जिस पर उनको संदेह था। आगे हम देखते हैं कि देव तीरंदाजी का अभ्यास कर रहा है, जहां उसे एक औरत दिखाई देती है। उस औरत का पीछा करने पर वह औरत गायब हो जाती है, लेकिन एक और लड़की जो कि सुसाइड करने वाली होती है, उसे किसी तरह देव बचा लेता है। उस लड़की का नाम परी है और वह इंस्पेक्टर अरूप की बेटी है। परी के पास भी कुछ शक्तियाँ होती है, जिससे वह टाइम ट्रेवल करने वाले लोगों को टाइम ट्रेवल के दौरान देख सकती है, जो कि मूवी में बीच-बीच में दिखाया जाता है। उस लड़की का मर्डर केस जिसे इंस्पेक्टर अरूप को सौंपा गया है, उस केस में शामिल दो पुलिस वाले देव के छोटे भाई को मार देते हैं। देव वहां आ जाता है और उसकी आत्मा से पता लगाता है कि किसने और क्यों मारा। वह इंस्पेक्टर अरूप को सारी सच्चाई बताता है। पहले तो इंस्पेक्टर अरूप आत्मा वाली बात पे यकीन नहीं करता, लेकिन बाद में यकीन हो जाता है। वे पुलिस वाले अरूप को भी मारना चाहते हैं, लेकिन देव की मदद से वह बच जाता है। इसके बाद उस इलाके में सिलसिलेवार मर्डर की शुरुआत हो जाती है। मर्डर करने वाला कोई और नहीं बल्कि यमनाडु है, जिसे देव की तलाश है, जिसके पास वह पावर है जिसके सहारे वह ताकतवर बन सकता है।
इंस्पेक्टर अरूप देव की मदद चाहता है इस मर्डर केस को सॉल्व करने के लिए। और देव को भी मदद चाहिए होती है इंस्पेक्टर अरूप की, जिससे वह अपनी मां के हत्यारे यमनाडु का पता लगा सके। इस तरह मूवी की कहानी आगे बढ़ती चली जाती है। एक दिन इंस्पेक्टर अरूप देव को अपने घर ले जाता है। घर ले जाने पर वह परी को देखता है, जिसे उसने सुसाइड करने से बचाया था, और उसे उसी वक्त पता चलता है कि वह इंस्पेक्टर अरूप की बेटी है। परी की मां लिपिका को भी वह कुर्सी पे बैठे हुए देखता है, जो कि एक आत्मा है, लेकिन देव इस बारे में किसी को कुछ नहीं बताता। परी एक गुमसुम सी लड़की है जो अपनी माँ की मौत के बाद सदमे में रहती है। वह हर रोज़ क्लब में जाकर अपना समय बिताती है। उसका एक लवर है और एक बेस्ट फ्रेंड पिंटू, जो हमेशा उसके साथ देता है। सिलसिलेवार मर्डर करने वाले यमनाडु की तलाश में ये लोग भटक रहे होते हैं कि उसका साथी थापा उनकी हाथ लग जाता है, लेकिन किसी तरह वह बच निकलता है और यह बात वह यमनाडु को बताता है। थापा और यमनाडु देव के एक दोस्त के होटल में जाते हैं। वे उससे देव के बारे में जानकारी मांगते हैं, लेकिन वह उन्हें देव के बारे में कुछ नहीं बताती। शाम को वे लोग फिर उसके पास जाते हैं और उससे जानकारी लेकर उसे मारने ही वाले होते हैं कि ऐन मौके पर इंस्पेक्टर अरूप और देव वहां आ जाते हैं और उसे बचा लेते हैं। वहां से भागकर यमुनाडु और थापा एक गुप्त स्थान पे छुप जाते हैं, जहां उन्हें कोई ना ढूंढ पाए, लेकिन किसी तरह से इंस्पेक्टर अरूप और देव वहां पहुंच जाते हैं। वहां पहुंचने पर थापा तो वहां से भाग जाता है, लेकिन यमुनाडु और देव की लड़ाई में यमुनाडु की एक आंख देव फोड़ देता है, जिससे वह भविष्य देखने की क्षमता खो बैठता है। फिर यमुनाडु भी वहां से किसी तरह बचकर भाग जाता है। आगे कहानी ऐसी ही चलती रहती है, जिसमें यमुनाडु या थापा मर्डर करता है और देव उसकी आत्मा से बात करके यमुनाडु का पता लगाता है। आगे हम यह भी देखते हैं कि परी और देव को एक दूसरे से प्यार हो जाता है, लेकिन इंस्पेक्टर अरूप की वजह से वह परी से दूर दूर रहता है। एक बार देव और परी का झगड़ा हो जाता है। झगड़े के बाद गुस्से में परी वहां से चली जाती है। थोड़ी देर बाद देव को पता चलता है कि परी का किसी ने रेप कर दिया है और उसे अधमरी हालत में छोड़ दिया है। वह किसी तरह अपनी शक्तियों से पता लगाता है कि जिस रात उसके साथ झगड़ा हुआ था, उस रात एक गाड़ी से उसने लिफ्ट मांगी थी, जिसमें तीन लोग सवार थे। उनमें से एक के हाथ या पैर में एक भेड़िए का टैटू गुदा रहता है, जो कि एक रक्षा कवच है। लेकिन देव इस खोजबीन के बारे में इंस्पेक्टर अरूप को कुछ नहीं बताता, क्योंकि अगर उसे यह पता चला कि वह परी से प्यार करता है तो किसी न किसी कारण से वह परी पर हुए हादसे के लिए देव को ही जिम्मेदार समझेगा और उसे दोषी ठहराएगा।
अंततः इंस्पेक्टर अरूप को देव पर शक हो जाता है और वह देव के पीछे पड़ जाता है। देव भी उससे बचते बचाते थापा यमुनाडु और उस टैटू वाले की तलाश में निकल पड़ता है। भेड़िए की टैटू वाले की तलाश में देव को पता चलता है कि परी के दोस्त पिंटू के पैर में भी एक टैटू बना हुआ है और उसी ने थापा और यमुनाडु को परी के साथ गलत काम करने में सहयोग दिया था और किसी तरह वह पिंटू के पास पहुंचता है, लेकिन पिंटू साफ साफ इस बात से इनकार कर देता है। देव के वहां से जाने के बाद पिंटू यमुनाडु को कॉल करता है और बताता है कि देव अभी ये भी यहाँ पर आया था। तभी देव वहाँ आ जाता है और पिंटू को मारकर उसकी आत्मा से यमुनाडु का पता मांगने लगता है। तभी यमुनाडु वहाँ आकर देव को भी मार देता है, जबकि उसकी आत्मा टाइम ट्रेवल के कारण पास्ट में जाकर यमुनाडु का पता लगा रही होती है। देव को मारते ही देव की पूरी शक्ति यमुनाडु के पास आ जाती है और वह पास्ट और फ्यूचर दोनों देख सकता है और वह बहुत ही शक्तिशाली हो जाता है। देव कहें या उसकी आत्मा, वह इस वक्त टाइम ट्रेवल के कारण पास्ट में फंसा हुआ है, जिसने यह जान लिया है कि भविष्य में यमुनाडु ने उसे मार दिया है, लेकिन पास्ट में फंसे होने के कारण वह कुछ नहीं कर सकता। तभी इंस्पेक्टर अरूप देव की तलाश में वहां आ जाता है। उसे पिंटू और देव की बॉडी मिलती है। वह यमुनाडु को अपने गन से शूट करता है, लेकिन यमुनाडु को कुछ नहीं होता। तभी यमुनाडु उस घर में आग लगाकर चला जाता है। मूवी यहीं पे समाप्त हो जाती है। अब आगे क्या होगा? क्या देव इस भंवर से निकल पाएगा? वे यमुनाडु को मारने के लिए कौन सी योजनाएं बनाएंगे? जानने के लिए इंतजार करिए सीजन टू।